Hello everyone, welcome back my channel. आ गई हूँ एक और वीडियो लेकर जिसमें मैं शेयर कर रही हूँ अपने इस लिविंग रूम का Makeover. तो Makeover के साथ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसकी क्लीनिंग भी, तो क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सफाई, उसके बाद हम करेंगे Makeover. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए ये सारे कर्टन मैंने निकाल लिए थे और उसके बाद इस जो कर्टन मैंने निकाले तो इसको मैंने अपने सोफे पे बिछा दिया, जैसे कि मैं ऊपर की सफाई करूं तो जो भी धूल मिट्टी जाले गिरे, मतलब सोफे पे ना गिरे, कर्टन पे ही गिरे। तो कर्टन तो हम धुलने ही वाले हैं वैसे भी। और उसके बाद ऊपर की सफाई करने के बाद मैं इस तरह से पूरे वॉल को भी मैंने ब्रूम से साफ़ कर लिया, क्योंकि देखिए दिवाली पे जब इस तरह की सफाई होती है ना, मतलब पूरे वॉल को भी हम साफ़ करते हैं और एक एक चीज़ कोना कोना साफ़ करते हैं, तभी दिल को एकदम तसल्ली मिलती है कि कि हमने सफाई की है पूरे घर की। तो देखिए इस तरह से मैंने पूरे मतलब जितने भी वॉल थी, छत थी, सबको इसी तरह से मैंने ब्रूम से साफ़ किया। तो काफ़ी मतलब तभी धूल मिट्टी निकलती ही है, हम कितनी भी सफाई रोज़ करते रहें। तो देखिए उसके बाद सफाई करने के बाद सारे मैं ये सोफ़े का कवर और इसका कुशन कवर निकाल लूँगी, सारे धोने के लिए इसको रख दूँगी। और उसके बाद मैं कर देती हूँ थोड़ी सी इसमें अब क्लीनिंग सोफ़े की, क्योंकि सो, सोफ़े में बहुत दिन से साफ़ नहीं हुआ है तो इसकी भी सफाई कर दूँगी। तो कुशन को सारे मैंने रख दिए बालकनी में कि बालकनी में जब धूप आएगी दोपहर में तो उसमें भी धूप लग जाएगी, तो इससे काफ़ी अच्छा रहेगा। तो देखिए यहाँ पे एक एक चीज़ें मैंने साफ़ की हैं जो भी इस रूम में था। चलिए जल्दी से कमेंट करके बताइए आपके Ghar ki safai कहाँ तक पहुँची। और इस रूम का जो Makeover मैं कर रही हूँ ना, वो जो सारे सामान मैं यूज करूँगी वो मतलब पुराने कुछ सामान है मेरे पास डेकोरेशन के लिए, वो मैं यूज कर रही हूँ। और कुछ मैंने बनाए हैं जो मैंने प्रीवियस वीडियो में शेयर किया है आप लोगों के साथ, और उससे मैं इस पूरे इसका Makeover करने वाली हूँ। और सिंपल सा सजाया है मैंने अपने घर को, तो वीडियो पूरा देखिएगा। तो देखिए इस तरह से पूरे मिरर को मैंने साफ़ किया, अंदर और बाहर दोनों से सफाई की। और देखिए बाहर कितनी धुंध है। तो इस समय मैं क्या करती हूँ, तो पोल्यूशन से थोड़ा सा बचने के लिए जो मेरे पास इंडोर प्लांट है लाइक मनी प्लांट और सिंगोनियम, ये सारे प्लांट मैं ना अंदर अपने बेडरूम में रख लेती हूँ रात में, तो ये काफ़ी हेल्पफुल है हमारे हेल्थ के लिए, तो आप भी रख सकते हैं। तो देखिए इसको सोफ़े की सफाई करने के लिए मैंने गर्म पानी लिया है, उसमें मिलाया थोड़ा सा नींबू और थोड़ा सा और वो शैम्पू, उससे मैं सफाई इसकी करूँगी। ये काफ़ी अच्छा है साफ़ करने के लिए, काफ़ी इससे धूल मिट्टी से बाहर हो जाती है। और जो हमने नींबू मिलाया है इसे, मतलब नींबू का रस, उससे एक अच्छी सी खुशबू भी आ रही थी। तो काफ़ी अच्छे टिप्स है, आप ज़रूर यूज कीजिएगा। और देखिए जब ये दोपहर में ना मेरे इसमें बालकनी में जब धूप आती है तो रूम में भी थोड़ा सा आती है, तो इसको मैं उसके सामने रख दूँगी। इसके बाद तो ये सूख भी जाएगा, मतलब इतना गीला भी नहीं हुआ है, लेकिन फ़ैन भी से भी सूख सकता है, लेकिन जब धूप आ रही है तो मैं उसका भी फ़ायदा ज़रूर उठाऊँगी। मैं ना इस तरह की वीडियो पहली बार शेयर कर रही हूँ, तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी, और अच्छी लगी तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरी ये छोटी-छोटी जो टिप्स हैं शायद उनके लिए हेल्पफुल हो और आपके लिए हेल्पफुल हो, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने पूरे सोफ़े की सफाई की, जो कोने-कोने में धूल मिट्टी थी वो सारी निकल गई, काफ़ी अच्छे से साफ़ हो गया। फाइनली मेरा डस्टिंग का काम पूरा हुआ। अब इस जो टेबल है इसको भी मैं साफ़ कर लेती हूँ, और उसके बाद जो थोड़े से घर में डैमेज है कहीं पे भी, मैं उसको भी थोड़ा सा सही करूँगी, क्योंकि कुछ चीज़ें ख़राब हो जाती हैं समय के साथ। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिया है एक टेप इस तरह का चौड़ा कलरफुल वाला, तो यहाँ पर मैं ना बल्ब के चारों तरफ लगा दूँगी, क्योंकि इसका होल्डर थोड़ा सा खुल सा गया है, तो थोड़ा सा ही खुला है। तो मैं क्या करूँगी, इसके चारों तरफ इस तरह से टेप लगा दूँगी, तो जिससे ये सिक्योर हो जाएगा और देखने में अच्छा भी लगेगा, और जो ये लटका हुआ था वो भी ख़राब नहीं लगेगा। तो देखिए ये भी मेरी एक छोटी सी टिप्स है, अच्छी लगे तो ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। वैसे तो ये मेरा डिपार्टमेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कर रही हूँ, क्योंकि देखिए घर को हम सजाएंगे और कोई चीज़ें इस तरह से टूटी फूटी हो तो वो अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए मैंने इसको भी थोड़ा सा सजा दिया। तो चलिए देखते हैं कैसा लग रहा है ये। तो देखने में तो अच्छा ही लग रहा था, ठीक ठाक ही लग रहा था। तो मैं क्या सोच रही थी, कार्डबोर्ड से मैं कुछ सुंदर सा बना के इसके चारों तरफ लगाने का, तो वो मैं कभी और शेयर करूँगी आपके साथ। तो चलिए जल्दी जल्दी लगा लेते हैं झाड़ू, क्योंकि अब सारा काम हो गया है हमारा। इसकी कर लेते हैं रूम की पूरी सफाई और उसके बाद हम करेंगे makeover. फाइनली रूम एकदम साफ़ हो चुका है। अब makeover करते हैं इस सफाई के बाद, और अपना थोड़ा सा हुलिया भी मैं सही करके आती हूँ। तो मिलती हूँ एक छोटे से ब्रेक के बाद। तो देखिए आ गई हूँ मैं नहा धो करके। तो अब हम करेंगे इस घर का makeover. तो यहाँ पर सबसे पहले हमने कर्टन निकाले थे, तो सबसे पहले हम कर्टन ही लगा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं स्टूल पे खड़े होकर के इस कर्टन को फिक्स कर दूँगी। तो देखिए सारा मेरा मतलब पहले का ही चीज़ रखा हुआ है। तो देखिए घर में हम क्या करते हैं, थोड़े से चेंजेस से ही घर का makeover कर सकते हैं, क्योंकि जब जब हम घर को चेंज कर देते हैं ना, थोड़ा सा पुरानी ही चीज़ें हम क्यों ना यूज करें, वही अच्छा लगने लगता है, क्योंकि हम एक चीज़ देखते देखते बोर हो जाते हैं। तो यहाँ पर सिंपल सा मेरे पास जो भी कवर वगैरह है वही मैं यहाँ पर लगा रही हूँ, मतलब यूज
फेस्टिवल लुक देने के लिए इस तरह से मैंने जो हमारी लड़ियाँ होती हैं फूलों की, वो मैंने यहाँ पर इस तरह से सजाया है, क्योंकि ये थोड़ा सा खाली स्पेस था सोफे के कॉर्नर में, तो इसको थोड़ा सा मैंने सजा दिया, जैसे कि हम सेल्फी ले पाएँ, कोई भी गेस्ट आए तो एक सेल्फी पॉइंट मैंने बना दिया इस तरह से। और जो भी मेरे पास पुराने सारे सामान थे, देखिए ये जो मैं अभी मैं लगा रही हूँ ये लोटस वाला, ये मैंने बनाया है, अभी प्रीवियस वीडियो में मैंने शेयर किया था। और ये पेंटिंग मैं लगाना बिल्कुल नहीं भूल सकती, क्योंकि ये मेरी बेटी ने बनाया है और उसने बोला था कि कभी ना कभी आप अपने वीडियो में ज़रूर शेयर कीजिएगा मेरा ये ड्राइंग, मतलब ये ड्राइंग है, उसने कलर किया हुआ है। तो देखिए जहाँ सूर्य है पे भी मैं थोड़ा सा कुछ सजावट का सामान रख देती हूँ इस तरह से। जो टी लाइट होल्डर मैंने बनाए थे वो मैंने रखे हैं यहाँ पर, और इस तरह से एक छोटा सा मतलब इसको सजा दिया। और यहाँ पर खाली लग रहा था तो जो मैंने आर्टिफिशियल प्लांट बनाए थे यहाँ पर लगा दिया। तो एंट्री पॉइंट पे इस तरह से मैंने इसको सजा दिया है एंट्री पॉइंट को, और इस तरह से ये हमारा एंट्री पॉइंट है।
तो यहाँ पर देखिए ये लैम्प भी मैंने आपके साथ शेयर किया था, और जो रनर मैंने बिछाया है ये भी मैंने पुराने कपड़े से बनाया था, जिसका वीडियो मैंने शेयर किया है ऑलरेडी, आप जा कर के देख सकते हैं। तो ये रहा इसका फाइनल लुक।
तो एंट्रेंस से ये है हमारा एंट्रेंस, यहाँ से एंट्रेंस करते हैं। और देखिए यहाँ पर मैंने ना ओरिजिनल प्लांट भी कोने में लगा दिया था, तो काफ़ी अच्छा ये लुक दे रहा था। और ये वॉल आपको कैसी लगी, एकदम सिंपल सा मैंने सजाया, क्योंकि देखिए सिंपल ही अच्छा लगता है। और इसको मैंने इसलिए सजाया क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा मुझे डेकोरेशन करना था दिवाली का, तो इस तरह से जब हम इसमें दिए वगैरह जब जलाएंगे तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा। तो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही और आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching. और बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो पहली बार शेयर कर रही हूँ, तो मुझे खुद इतना ज़्यादा आइडिया नहीं है कि ये कैसा बना है। तो मुझे तो इसका जो makeover मैंने किया वो मुझे अच्छा लग रहा है, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.